अलिवोड एक्टर गोविंदा कभी कॉमेडी किंग कहे जाते थे सिनेमा घरों में उनकी फिल्मे जब चलती थी तो कई दिनों तक हाउस्फल के बोर्ड लगे रहते थे लेकिन आजब गोविंदा की फिल्म एक बार फिर रिलीज हो रही है तो बहुत कम लोगों को इसकी भनत है गोविंदा और वरोन शर्मा की फिल्म प्राइटे 25 माई को रिलीज होगी रिलीज में सिर्फ एक दिन बाकी है और इसकी कोई खास चर्चा नहीं हो रही पिछले कुछ सालों में गोविंदा बड़े परदे से जैसे गायब से हो गए है उनके करियर का ग्राफ नीचे जाने के पीछे क्या बड़ी बज़ हो सकती है एक वक्त पर गोविंदा ने की 43 फिल्मे साइन लेटलती भी गोविंदा के बारे में ऐसा कहा जाता है कि वेह शूटिंग सेट पर काफी देर से पहुँचते थे उनके लेटाने से न सिर्फ अक्रू को इंतजार करना पड़ता था बलकि निर्देशक और कोईक्तर्स भी नाराज हो जाते थे कई बार समझाने के बाब जूद भी वे अपनी सहूलियत के मताबिक ही सेट पर आते थे कहा जाता है कि फिल्ममेकर्स गोविंदा के साथ काम तो कते थे लेकिन अंदर ही अंदर उनसे खत फा रहते थे किनमेकर से किया जगड़ा गोविंदा की जितनी भी फिल्मे सुपर हिट रही उनमें से ज्यादतर उन्होंने डेविड दवन के साथ की थी डेविड और गोविंदा की जोड़ी सुपर सक्सेस थी कहा दाता है कि गोविंदा ने डेविड दवन के साथ जगड़ा कर लिया था इसके बाद दोनों के रिष्टों में खटास आ गई थी नतीज तन डेविड ने गोविंदा को काम देना कम कर दिया एक वक्त के बाद डेविड ने अपने बेटे वरुन दवन को फिल्में देना शुरू कर दी और गोविंदा गायब से हो गए आलिया भठ के साथ फिल्म नहीं करेंगे गोविंदा फिटनेस पर नहीं दिया ध्यान आजकल के बालेवुड एक्रस ना सिर्स बेहत फिट होते हैं बलकि रोल के मताबए खुद को ढाल लेते हैं गोविंदा ने अपनी फिटनेस पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया वक्त के साथ उनकी फिजिक खराब होती गई और इससे उनकी अपील में फर्क आया यह भी एक वजह थी कि गोविंदा को निर्देशक युवा किरदारों के लिए साइन करने से कत्राने लगे